तेलंगाना में कॉंग्रेस पार्टी को एक और बड़ा जटका लगा है। को बेहतर बनाने का संकल्प लिया है उन्होंने कहा कि दिल्ली के बीजेपी प्रतिनिदियों को मुझसे मिलने के लिए भेजा गया था मुझे भी बात चीत करने के लिए दिल्ली बुलाया गया था मेरा दक्षिन भारत के दलित नेता के तौर पर बीजेपी में शामिल होना अच्छा होगा सत्यनारायन ने कहा कि उन्होंने बीजेपी से किसी भी तरह का आश्वासन देने को नहीं कहा है साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मैंने किसी भी पार्टी से ये नहीं कहा कि वो मुझे कोई पद दिलाए वहीं कॉंग्रेस पार्टी की इस्तिती पर किपड़ी करने से उन्होंने इनकार कर दिया है इस खबर पर अपनी राय कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें TV9 भारतवर्ष